हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, मैजिक वीडियो बनाना बहुत ही आसान है। आपने जो मैजिक वीडियो देखा दोस्तों, मैंने ये मैजिक वीडियो कैसे बनाया था इसका आज मैं पूरा एडिटिंग बताने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करना, क्योंकि ऐसी वीडियो मैजिक बनाना वैसे देखा जाए तो बहुत ही सिंपल होता है, लेकिन टाइम भी लगता है मेरे दोस्तों, मेहनत भी लगती है। क्योंकि बहुत सारे लोगों ने मुझे कॉल मैसेज करके ये बोला कि यस भाई, आप हमें इस मैजिक वीडियो का ट्यूटोरियल बताइए, एडिटिंग बताइए। तो आज मैं इसकी एडिटिंग आपको बताने वाला हूँ। एडिटिंग आप कहाँ से करेंगे वो सारी चीज़, और आपको किन-किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ने वाली है, तो वो सारी चीज़ें आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की हम वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो को ध्यान से देखते रहिएगा। मैजिक वीडियो की एडिटिंग करने के लिए सबसे पहले हमें kinemaster चाहिए। kinemaster और हमको बैकग्राउंड रिमूव चाहें आप तो बैकग्राउंड एजर प्ले स्टोर से आप डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप नहीं कर सकते तो एक तरीका मैं और भी बताऊंगा आपके लिए कि आप क्रोम गूगल से भी अपने फ़ोटो का बैकग्राउंड कैसे रिमूव करें। तो चलिए दोस्तों, हम वीडियो को शुरू करते हैं। हम चलते हैं kinemaster में। अब kinemaster में जैसे ही हम आते हैं, यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले देखो दोस्तों, हमें वीडियो को शूट करना पहले आना चाहिए।
हैं तो।
हम वीडियो को शूट जितना अच्छे से करेंगे, एडिटिंग भी हमारा उतना अच्छा होगा। शूट आपका कंप्लीट होने के बाद आपको kinemaster में आना है। kinemaster में आने के बाद अब यहाँ पे देखिए, अभी बहुत सिंपल वीडियो आप अब देखिए दोस्तों, हम यहाँ पे पहले फिल्टर लगा लेते हैं। तो फिल्टर में आप कोल्ड वाले फिल्टर पे जाइए और कोल्ड टू पे आप क्लिक करिए। यहाँ का फिल्टर जो आपको थोड़ा अच्छा लगेगा, थोड़ा यहाँ से इसको कम कर लीजिएगा। कम करने के बाद अब आपको एडजस्टमेंट में आना है, यहाँ पे थोड़ा सा एडजस्ट कर लेना है आप अपने हिसाब से। इस तरीके से आप एडजस्ट कर लेना, जो आपकी क्वालिटी थोड़ा देखने में अच्छी लगे। इस तरीके से हमको हल्का सा एडजस्ट करना है, ज़्यादा एडजस्ट नहीं करना है। यहाँ पे हमने एडजस्ट करने के छोड़ देना है। आपको क्या करना है, यहाँ तक का वीडियो अप, अपना कट कर लेना है। जैसे आपका यहाँ से शुरू होता है तो हम यहाँ से वीडियो इतना कट कर लेंगे। कट करने के लिए आपको सीजर में जाना है और ट्रिम लेफ्ट कर देना है। आपका लेफ्ट वाला जूम कर लेंगे वीडियो को, थोड़ा सा हल्का सा जूम कर लेंगे। <clears throat> यहाँ पे इस तरीके से उंगली की मदद से इसको हम थोड़ा सा जूम कर लेंगे। यहाँ तक हम इस तरह से जूम कर लेंगे और इस पर बराबर कर देंगे, इससे कि हमारा ये स्क्रीन हिलेगा नहीं। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, यहाँ तक का हमें लेना है, यहाँ तक का हमें इतना जो है हम यहाँ से स्प्लिट करेंगे। स्प्लिट करने के बाद में दोस्तों अब हमें क्या करना है, जैसे ही हम ये फ्रेम से बाहर होते हैं इतना हमको यहाँ से वीडियो को निकाल देना है और ट्रिम लेफ्ट कर देंगे। अब हमारा यहाँ तक का वीडियो आ जाएगा इस तरीके से। अब इसको हम क्या करेंगे, यहाँ तक का हम जो आगे बढ़ेंगे और जहाँ तक का हम जो बैग आ रहा हूँ मैं यहाँ से दिखाई दे रहा हूँ, तो हम जो है यहाँ तक का वीडियो ट्रिम राइट कर देंगे। तो हम जो यहाँ से ट्रिम राइट कर देंगे। अब ये हमारा वीडियो फाइनली इतना निकल के तैयार हो गया है। अब हमें यहाँ पे क्या करना है वो चीज़ आपको ध्यान से देखना है। यहाँ पे आने के बाद में आपको इसका ले लेना है ये कैप्चर एंड तक का, आपको यहाँ पे कैप्चर ले लेना है। कैप्चर को क्या करना है, यहाँ पे कैप्चर पे जाके कैप्चर एंड सेव हो जाएगा आपके फ़ोन में। ये सेव होने के बाद अब आपको यहाँ पे दो काम करने हैं, या तो आप बैकग्राउंड इरेजर आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से, या मैं आपको एक तरीका और बताता हूँ वो आप यहाँ पे कर सकते हैं। तो वो तरीका क्या है, तो आपको सीधे यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे आना है क्रोम में और यहाँ पे आप सर्च करेंगे रिमूव, रिमूव पीजी आप सर्च करेंगे तो आपको ये ऑप्शन मिलेगा और यहाँ पे रिमूव बैकग्राउंड का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे आपको अप, आपकी इमेज अपलोड करने के लिए बोलेगा। आपको यहाँ से अपनी इमेज वो जो आपने कैप्चर लिया उसको आप यहाँ पे लेके आ जाएंगे। यहाँ पे मैं लेके आ जाता हूँ वो कैप्चर, और जैसे ही वो कैप्चर यहाँ पे लेके आता हूँ ये उसका बैकग्राउंड रिमूव कर देगा आसानी से। यहाँ पे क्या होता है दोस्तों, यहाँ पे हमें थोड़ा मेहनत कम करना पड़ता है, आसानी से हमारा बैकग्राउंड जो है रिमूव हो जाता है। बैकग्राउंड इरेजर में हमें खुद से करना पड़ता है और यहाँ पे हमें खुद से नहीं करना। ये हमारा हो गया, हम इसको क्या करेंगे सिंपली सेव कर लेंगे और हम आ जाएंगे kinemaster में। हम kinemaster में आने के बाद में अब हमें यहाँ पे क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे आपको बड़ा ध्यान से देखना है यहाँ पे करना क्या है। यहाँ पे उस कैप्चर को लेके आना है, तो कैप्चर को लाने के लिए आपको चलना है लेयर में, मीडिया में, और उस कैप्चर को आप जो आपने अभी पीएनजी फाइल बनाया है उसको आपको यहाँ पे लेके आना है। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे आने के बाद में आपको क्या कर लेना है, इसको फुल स्क्रीन कर लेना है इस तरकीब से। यहाँ से इसको कर लेना है फुल स्क्रीन, बिल्कुल अपनी वीडियो से मैच कर लेना है इसको। ये हमारा मैच हो गया। अब मैच करने से पहले अब आपको क्या करना है, इसको क्रॉप करना है। अब क्रॉप कितना करना है, इतना हिस्सा आपको क्रॉप कर देना है। ये मैंने यहाँ पे क्रॉप कर दूंगा तो जो है हमारा इस तरकीब से दिखाई देगा। अब देखिए दोस्तों, ये हमारा इस तरकीब से दिखाई दे रहा है। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, इफेक्ट डालना है। तो इफेक्ट डालने के लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसको बीच से स्प्लिट कर लेंगे। इसको हमने स्प्लिट कर लिया। स्प्लिट करने के बाद में अब यहाँ पे हमको वीडियो के शुरू में आना है और इस पे क्लिक करना है और चाबी वाले आइकन पे क्लिक करना है और इसके एंड तक हमें इस तरीके से आना है और इसको हमें यहाँ से इस तरीके से छोटा करते हुए उड़ा देना है दोस्तों। इस तरकीब से हमें यहाँ पे इस तरीके से हमें यहाँ पे कर लेना है। जब आप इसको दोबारा प्ले करके देखेंगे तो आपका ये कुछ इस तरकीब से दिखाई देगा। अब ये हमारा हो गया। अब हमें नेक्स्ट काम क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे वीडियो को स्प्लिट करना है। अगर आप और भी इसमें इफेक्ट डालना चाहें तो डाल सकते हैं, जैसे मैंने लगा रखा है। तो मैं क्या करूँगा, इसको वीडियो को ऊपर वाली यहाँ से स्प्लिट करूँगा और स्प्लिट करने के बाद मैं यहाँ पे वो बैकग्राउंड लेके आऊँगा जो मैंने आपको बादलों वाला दिखाया था। वीडियो यहाँ पे लेके आ गया दोस्तों। अब यहाँ पे इसको मुझे छोटा कर लेना है थोड़ा, इस तरकीब से इसको हमें छोटा कर लेना है। अब हमें इसको अपने नीचे उसके बराबर कर लेना है इस टाइप से। अब देखिए दोस्तों, अब आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे आप क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा आप बड़ा करेंगे, आप क्लिक करेंगे और इसको आप जो है जूम कर लेंगे, इसको फुल स्क्रीन में कर लेंगे हम इस तरकीब से। इसको हमने फुल स्क्रीन में कर लिया। अब इसको स्क्रीन में करने के बाद में आपको नीचे इस पर क्लिक करना है। सबसे पहले आपको इसको नीचे लेके आना है इस टाइप से और यहाँ पे चाबी वाले आइकन पे क्लिक करना है और अपनी वीडियो के एंड तक आना है और इसको उंगली की मदद से इस तरकीब से छोटा करते हुए चला जाना है। यहाँ पे इस टाइप से आप छोटा करते हुए चले जाइए और इसको बिल्कुल छोटा कर दीजिए। अब ये आपका वीडियो बनके रेडी हो चुका है। अब आप इसको जब प्ले करेंगे इस टाइप से तो आपको कुछ दिखाई देगा। अब ये आपका लगभग बनके दिखाई दे गया। ठीक है दोस्तों, ये आपका वीडियो बन गया। अब इसमें आप जो है क्या काम रह गया यहाँ पे हमारा डस्ट का, जो हमारा यहाँ पे गाड़ी उड़ता है तो यहाँ से हमारा डस्ट भी उड़ता है। तो डस्ट वाली वीडियो लाने के लिए हमें लेयर में जाना है। आप यूट्यूब से उसको भी डाउनलोड कर सकते हैं। अब फाइनली दोस्तों हम यहाँ डस्ट वाला वीडियो लेके आ गए हैं। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम इसका बैकग्राउंड रिमूव करेंगे। तो बैकग्राउंड रिमूव करने के लिए आपको इसी में ग्रीन स्क्रीन का ऑप्शन मिलेगा, क्रोमा की का। क्रोमा की पे जाना है, इसको इनेबल करना है और इसको थोड़ा सा एडजस्ट कर लेना है, हल्का सा आप इसको हल्का सा एडजस्ट कर लेना है। उसके बाद आपको आना है एडजस्टमेंट में, आप इसको बिल्कुल अपनी स्क्रीन से मैच करना है इसको आपको इस टाइप। तो फाइनली दोस्तों ये हमने यहाँ से एडजस्ट कर लिया। एडजस्ट करने के बाद में हमारा अब ये कुछ इस तरकीब से दिखाई देगा। अब जब हम इसको प्ले करके देखेंगे तो हमारा ये वीडियो, हमने इसमें म्यूजिक, म्यूजिक जो हमने यूट्यूब से डाउनलोड किया था और यहाँ पे हमने म्यूजिक भी लगा दिया है। अब ये फाइनली हमारा वीडियो हम यहाँ पे आप अपने हिसाब से, अपने हिसाब से यहाँ पे म्यूजिक डाल सकते हैं दोस्तों। हमने यहाँ पे म्यूजिक लगा दिया है, आप अपने हिसाब से म्यूजिक जो भी आपको पसंद आया म्यूजिक डाल सकते हैं। तो ये फाइनली हमारा वीडियो बनके रेडी हो गया है दोस्तों। तो आप इस तरीके से मैजिक वीडियो बना सकते हैं और आपको इस तरीके का मैजिक वीडियो अगर आपको और भी चाहिए और जिस भी मैजिक पे आप वीडियो के लिए आप कमेंट करके बताइएगा, मैं आपको उस पर वीडियो बना के ज़रूर ला लेके आऊँगा। तो फाइनली दोस्तों आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा।
और वीडियो अगर आपको मेरा पसंद आया तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, कमेंट करें, क्योंकि दोस्तों वीडियो बनाने में थोड़ा मेहनत भी लगता है और आप लोग अगर सपोर्ट करेंगे तो हमें भी और अच्छा लगेगा। आप जैसी आप वीडियो बनाने के लिए हमें आज्ञा देंगे, हम वैसी वीडियो हम आपके लिए पूरी कोशिश करेंगे उस वीडियो को बनाने की। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।